नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है एक नई क्लास में, जिसमें आज हम बात करेंगे पर्सनैलिटी की। पर्सनैलिटी यानी कि व्यक्तित्व। व्यक्तित्व या पर्सनैलिटी शब्द जो है वो लैटिन भाषा के पर्सोना शब्द से बना है। पर्सोना का अर्थ होता है मास्क या मुखौटा। यदि शाब्दिक दृष्टि से देखा जाए तो अगर हम कह सकते हैं जो मुखौटा होता है उसे नायक या नायिका नाटक करते समय अपने चेहरे पर लगाते हैं। तो इस शाब्दिक अर्थ को ध्यान में रखते हुए यदि व्यक्तित्व को परिभाषित किया जाए तो ये कहा जाता है कि हमारी बाहरी वेशभूषा, बाहरी दिखावे या बाहरी बनावट को ही व्यक्तित्व कहा जाता है। लेकिन इस परिभाषा की काफ़ी आलोचना हुई, काफ़ी खंडन हुआ और विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तित्व को भिन्न भिन्न प्रकार से परिभाषित किया। मनोवैज्ञानिकों का कहना था कि जो व्यक्तित्व है वो सिर्फ बाहरी आवरण ना हो करके उससे बहुत ज़्यादा अधिक कुछ और भी है। बहुत से मनोवैज्ञानिकों ने ये कहा कि प्रत्येक व्यक्ति में कुछ ना कुछ अपूर्व पाया जाता है, कुछ ना कुछ यूनिक पाया जाता है और वही अपूर्वता उसका व्यक्तित्व होती है। अपूर्वता से अर्थ है यूनिकनेस से। हर व्यक्ति में कुछ ना कुछ अलग होता है। कोई बहुत अच्छा डांसर होता है, कोई बहुत अच्छा सिंगर होता है, कोई बहुत अच्छा चित्रकार होता है। तो हर व्यक्ति में कुछ ना कुछ अलग अलग कौशल, कुछ ना कुछ अलग अलग गुण पाए जाते हैं जिनके आधार पर उसके व्यक्तित्व को परिभाषित करने का प्रयास किया जाता है। गोल्डन आलपोर्ट एक बहुत बड़े मनोवैज्ञानिक थे। उन्होंने 1937 में व्यक्तित्व की एक बहुत अच्छी और सर्वमान्य परिभाषा देने का प्रयास किया और ये मनी ये परिभाषा आज भी बहुत अधिक मान्य है। आलपोर्ट का कहना था कि जो व्यक्तित्व है वो सिर्फ बाहरी आवरण ना हो करके, व्यक्ति के सिर्फ शारीरिक गुण ना हो करके मनोदैहिक गुण यानी कि मानसिक और शारीरिक, साइको और फिजिकल, साइको प्लस फिजिकल, मनोदैहिक गुणों का एक गत्यात्मक संगठन है। यहाँ पर देखिए आपको तीन चीज़ें समझने की ज़रूरत है। एक तो आपको ये समझना है कि किस तरीके से जो व्यक्तित्व है वो व्यक्ति के मनोदैहिक यानी कि मानसिक प्लस शारीरिक गुणों का गत्यात्मक यानी कि डायनेमिक यानी कि गतिशील, हमारा जो व्यक्तित्व है वो गतिशील है। जैसे कि आप खुद ही समझ सकते हैं कि आप का जो व्यक्तित्व है वो हर हर तरह से अलग अलग होता है, हर सिचुएशन में अलग अलग होता है, हर वातावरण में अलग अलग होता है। आप जैसा व्यवहार अपने माता पिता के संग घर में करते हैं वैसा व्यवहार कदापि अपने विद्यालय में अपने टीचर्स के संग नहीं करते। वहाँ पर आपका व्यवहार बदल जाता है। आप जैसा व्यवहार अपने दोस्तों के साथ करते हैं, वैसा व्यवहार अपने बॉस के साथ नहीं करते। तो हमारा जो व्यक्तित्व है वो गतिशील है, वो विभिन्न परिस्थितियों में भिन्न भिन्न हो जाता है। हम लोग अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग माहौल में अलग अलग वातावरण में अलग अलग तरीके से व्यवहार करते हैं। तो जो हमारा व्यक्तित्व है, वो आलपोर्ट का कहना था कि हमारे मनोदैहिक गुणों का वह गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के प्रति हमारे अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है कि किस तरीके से हम अपने वातावरण के प्रति समायोजन यानी कि एडजस्टमेंट करते हैं। तो आलपोर्ट की ये परिभाषा बहुत अधिक लोगों ने पसंद की और इसे व्यक्तित्व की एक सर्वमान्य परिभाषा के रूप में जाना जाता है। तो हम लोग ये मान सकते हैं कि जो हमारा व्यक्तित्व है वो ना सिर्फ हमारे शारीरिक बल्कि हमारे मनोशारीरिक गुणों का एक गत्यात्मक संगठन होता है। इसके अलावा यदि हम बात करेंगे कि जो व्यक्तित्व होता है उसके कुछ निर्धारक होते हैं। जैसे कि पहले तो आप नेचर ऑफ पर्सनैलिटी यहाँ पर देख रहे हैं, तो ये तो आलपोर्ट की परिभाषा से ही आपको समझ में आ गया कि जो हमारा व्यक्तित्व है, जो हमारी पर्सनैलिटी है वो डायनेमिक होती है, उसका जो नेचर होता है वो डायनेमिक होता है, गतिशील होता है, कंसिस्टेंट होती है। हम लोग किस तरीके से अपने वातावरण के प्रति एडजस्टमेंट करते हैं उसको वो निर्धारित करती है। इसके अलावा यूनिक होती है। मैंने आपको पहले भी बताया कि प्रत्येक व्यक्ति में कुछ ना कुछ अपूर्व होता है, कुछ ना कुछ यूनिक होता है और उससे ही हमारा व्यक्तित्व माना जाता है। अब हम बात करेंगे कि वो निर्धारक जो हमारे व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं, कौन-कौन से ऐसे निर्धारक होते हैं, कौन-कौन से ऐसे डिटर्मिनेंट्स होते हैं जो हमारे व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं, यहाँ पर हम उनकी बात करेंगे। तो मनोवैज्ञानिकों का ये कहना था कि हमारे व्यक्तित्व को तीन प्रकार के निर्धारक जो हैं वो प्रभावित करते हैं। उसके तीन तरीके के डिटर्मिनेंट्स होते हैं, निर्धारक होते हैं। पहला है बायोलॉजिकल डिटर्मिनेंट्स, जिन्हें हम जैविक निर्धारक कहते हैं। दूसरा साइकोलॉजिकल डिटर्मिनेंट्स, जिन्हें हम मनोवैज्ञानिक निर्धारक कहते हैं। और तीसरा एनवायरमेंटल डिटर्मिनेंट्स, जिन्हें हम पर्यावरणीय निर्धारक कहते हैं। तो आ, सबसे पहले हम बात करेंगे जैविक निर्धारकों की। तो मनोवैज्ञानिकों का कहना था कि जो हमारे जैविक निर्धारक होते हैं, इनमें हमारी अनुवांशिकता और हमारी एंडोक्राइन ग्लैंड्स यानी कि हमारी अंतःस्रावी ग्रंथियों का बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। हेरिडिटी यानी कि हमारी अनुवांशिकता का प्रभाव कैसे पड़ता है, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जो हमारी शारीरिक संरचना होती है और हमारा शारीरिक स्वास्थ्य होता है, उसका प्रभाव कैसे हमारे व्यक्तित्व पर पड़ता है कि शारीरिक संरचना से तात्पर्य हमारे शरीर के कद, हमारे रंग, हमारे गठन से है। बहुत सारे मनोवैज्ञानिक प्रयोगों ने प्रयोग हुए जिनके आधार पर यह सिद्ध हुआ कि जो हमारे शरीर गठन है, हमारा कद है, हमारा रंग है, हमारा गठन है शरीर का, हमारे शरीर की संरचना, उसका प्रभाव हमारे व्यक्तित्व पर पड़ता है। जैसे कि जो माता पिता गोरे रंग के होते हैं, उनके बच्चे गोरे रंग के होते हैं, जो माता पिता सांवले होते हैं, उनके बच्चे अधिकतर सांवले, जो माता पिता लंबे होते हैं, उनके माता बच्चे लंबे। और ये भी देखा गया है अध्ययनों में कि जो माता पिता में से पिता लंबे और माता छोटी हाइट के होते हैं, उनके बच्चे अधिकतर औसत लंबाई के पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त माता पिता के अलावा हमारे पूर्वजों का भी हमारी शरीर हमारी शरीर संरचना पर प्रभाव देखने को मिलता है। यदि आप माता पिता की तरह नहीं दिखते तो बहुधा ये देखा गया है कि बहुत से बच्चे अपने दादा दादी, नाना नानी, मामा मामी या चाचा चाची यानी कि अपने पूर्वजों की तरह भी दिखते हैं। तो हमारे शरीर की लंबाई, हमारे गठन, हमारे रंग का, हमारे जो व्यक्तित्व है उस पर प्रभाव पड़ता है। व्यक्तित्व के इन शारीरिक शील गुणों तथा स्वास्थ्य का प्रभाव मानसिक शील गुणों के विकास पर भी पड़ता है। प्रायः देखा गया है कि जिन बच्चों या व्यक्ति, व्यक्तियों का शारीरिक स्वास्थ्य तथा संरचना आकर्षक होती है, जो सुंदर होते हैं और जो आकर्षक होते हैं, उनके प्रति उनके पास पड़ोस, उनके साथियों, उनके रिश्तेदारों का, उनके समाज का जो व्यवहार है वो काफ़ी अनुकूल होता है, जिसके कारण उनका जो, उनके अंदर जो सामाजिक शील गुण हैं, जैसे कि श्रेष्ठता का भाव, आत्मविश्वास, उत्तरदायित्व की भावना, सामाजिकता की भावना, इनका विकास काफ़ी तीव्रता से होता है। और जो बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी जिनका शरीर गठन आकर्षक नहीं होता और जो मतलब दिखने में काफ़ी अच्छे नहीं होते और जो सुंदर नहीं होते या जिनकी शारीरिक संरचना जो अनुकूल है, है वो नहीं होती, तो उनके प्रति जो समाज है, जो रिश्तेदार हैं, जो संगी साथी हैं, उनका कभी कभी जो व्यवहार है वो प्रतिकूल हो जाता है, जिसके कारण ऐसे बच्चों का जो व्यक्तित्व है उनमें सांवेगिक अस्थिरता, संकोचशीलता और हीनता का भाव, ऐसे गुण अधिक विकसित हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारी जो शरीर की बनावट है, हमारी शारीरिक संरचना है, उसका कैसे हमारे व्यक्तित्व के विकास पर प्रभाव पड़ता है। इसके बाद हम बात करेंगे अंतःस्रावी ग्रंथियों की, किस तरीके से हमारी अंतःस्रावी ग्रंथियों का हमारे व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़ता है। प्रायः देखा गया है कि हम लोग कभी-कभी बहुत ज़्यादा सक्रिय महसूस करते हैं तो कभी-कभी बहुत ज़्यादा निष्क्रिय महसूस करते हैं। ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे शरीर में कुछ ग्रंथियाँ पाई जाती हैं जो कुछ-कुछ हार्मोन्स का स्राव करती हैं। तो इन हार्मोन्स के स्राव के कारण जो हमारा व्यवहार है वो परिवर्तित होता है, उसमें परिवर्तन देखने को मिलता है। जो अंतःस्रावी ग्रंथियाँ होती हैं, इन अंतःस्रावी ग्रंथियों से जो हार्मोन्स निकलते हैं ये सीधे हमारे खून में मिल जाते हैं, जिसके कारण व्यक्ति जो है उसका जो व्यक्ति का जो व्यवहार है वो प्रभावित होता है, जो व्यक्तित्व है प्रभावित होता है। तो सबसे पहले जो हम बात करेंगे तो हम बात करेंगे अंतःस्रावी ग्रंथियों में पिट्यूटरी ग्लैंड की, जिसे हम पीयूष ग्रंथि के नाम से भी जानते हैं। इस पीयूष ग्रंथि का जो स्थान है वो हमारे मस्तिष्क में होता है। इसके दो भाग होते हैं, एक अग्रवर्ती भाग और एक पृष्ठवर्ती भाग। जो अग्रवर्ती भाग है उसमें से सोमेटोट्रोपिन नाम का हार्मोन निकलता है, जिसे सामान्य भाषा में ग्रोथ हार्मोन भी कहते हैं। बचपन में इस हार्मोन के अधिक निकलने से बच्चे की जो हाइट है वो काफ़ी अच्छी होती है, लंबी होती है और ये हार्मोन अगर कम मात्रा में निकले तो जो बच्चा है उसकी हाइट बहुत कम हो जाती है, यानी कि वो बौना हो जाता है। इसके जो पृष्ठ भाग है उसके पृष्ठ भाग से जो हार्मोन निकलता है उससे पिट्यूटरीन हार्मोन कहा जाता है। इसका काम जो है वो रक्तचाप को बनाए रखना होता है। इसके बाद जो अगली ग्रंथि है, जो अगली ग्लैंड है, उसे एड्रिनल ग्रंथि कहते हैं। एड्रिनल ग्लैंड हमारे किडनी के ऊपर पाई जाती है। इसके भी दो भाग हैं, एड्रिनल कॉर्टेक्स और एड्रिनल मेडुला। एड्रिनल कॉर्टेक्स से जो हार्मोन निकलता है उसे कोर्टिन कहा जाता है। कोर्टिन के द्वारा हमारे बॉडी में कार्बोहाइड्रेट, नमक और मेटाबॉलिज्म का नियंत्रण होता है। इसके अलावा जो हमारा जो दूसरा जो एड्रिनल मेडुला है उससे जो हार्मोन निकलते हैं वो दो तरीके के हार्मोन निकलते हैं, एपाइनफ्राइन जिसे एड्रेनलिन भी कहते हैं और नॉर एपाइनफ्राइन। इन दोनों हार्मोनों को एक साथ कैटेटोल हार्मोन कहा जाता है, कैटेटोल हार्मोन। तो जो प्रमुख है वो है एड्रेनल हार्मोन। इस एड्रेनल ग्लैंड में जो एड्रेनलिन हार्मोन है वो प्रमुख हार्मोन माना जाता है। एड्रेनल ग्रंथि का और एड्रेनलिन हार्मोन को हम आपातकालीन हार्मोन भी कहते हैं, क्योंकि ये व्यक्ति के सांवेगिक स्थिति को नियंत्रित करता है, सांवेगिक स्थिरता को बनाए रखता है। इस हार्मोन का काम भय, क्रोध और आपात स्थितियों में नियंत्रण करना होता है। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए आप किसी सुनसान रास्ते से जा रहे हैं, अचानक से आपके पीछे कोई जंगली जानवर आ जाए आपके पीछे, तो उस आपात स्थिति में आप कैसे व्यवहार करेंगे, उसका निर्धारण एड्रिनल एड्रेनलिन हार्मोन करता है। तो इसे इसीलिए इसे आपातकालीन हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा जो अगली ग्रंथि है वो है कंठ ग्रंथि, जिसे हम थायराइड ग्लैंड भी कहते हैं। इसका स्थान हमारे गले में, गले के पास होता है। इससे जो हार्मोन निकलता है उसे थायरोक्सिन हार्मोन कहा जाता है, जिसका प्रभाव पूरे शरीर की मेटाबॉलिक प्रोसेस पर पड़ता है। इसके अलावा थायरोक्सिन की कमी से बचपन में बच्चों में बौनेपन की स्थिति देखी गई है। इसके अलावा जो ये थायराइड ग्लैंड है और थायरॉक्सिन जो हार्मोन है, वो हमारे शरीर की शरीर में हृदय की गति, श्वसन गति, रक्तचाप और हमारे शरीर के तापक्रम को नियंत्रित करने का काम भी करता है। कंठ ग्रंथि के अधिक क्रियाशील होने से जो थायरॉक्सिन है, वो अधिक मात्रा में खून में मिल जाता है, जिसे हाइपर थायराइडिज्म कहते हैं। और अगर कम खून में मिले तो इसको हाइपोथायरॉयडिज्म कहते हैं। इसके दोनों नाम आपने सुने होंगे कभी कभी लोग कहते हैं कि हमको थायराइड की प्रॉब्लम हो गई है। तो हाइपर थायराइडिज्म में जो व्यक्ति है वो काफ़ी जोशीला नज़र आता है और सक्रिय नज़र आता है। उसका रक्तचाप बढ़ सकता है और कभी कभी वज़न कम भी हो सकता है और काफ़ी वो चिड़चिड़ा स्वभाव से और उसमें एंजाइटी के सिम्टम्स भी देखे जाते हैं। इसके अलावा जो अगली ग्लैंड है वो पैनक्रियाज है। पैनक्रियाज जो है वो हमारे स्टमक के नीचे स्थित होती है, हमारे आमाशय के नीचे स्थित होती है। इसमें दो तरीके की कोशिकाएँ पाई जाती हैं, बीटा कोशिकाएँ, बीटा सेल्स और अल्फ़ा कोशिकाएँ यानी कि अल्फ़ा सेल्स। जो बीटा सेल्स हैं उनसे जो हार्मोन निकलता है उसे इंसुलिन कहते हैं। इंसुलिन का नाम आप सभी ने सुना होगा और जो अल्फ़ा सेल्स हैं उनसे जो हार्मोन्स निकलता है उसे ग्लूकागोन कहा जाता है। इन दोनों तरह के हार्मोन्स में जो इंसुलिन है उसका महत्व काफ़ी अधिक होता है। रक्त में चीनी की मात्रा इंसुलिन द्वारा ही नियंत्रित होती है, ये सब आप जानते ही हैं। पैनक्रिया से उचित मात्रा में जो इंसुलिन निकलने पर जो रक्त में चीनी का जो ऑक्सीकरण होता है वो शरीर में अगर पर्याप्त मात्रा में होता है तो व्यक्ति में, उससे व्यक्ति को ऊर्जा प्राप्त होती है। यदि इंसुलिन की मात्रा कम निकलती है तो रक्त में चीनी की मात्रा का स्तर अधिक हो जाता है और जो हमारी यूरिन है उसमें चीनी की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे कि आप डायबिटीज़ के नाम से जानते हैं या मधुमेह की बीमारी के नाम से जानते हैं। दूसरी तरफ जब इंसुलिन अधिक मात्रा में उत्पन्न होता है तो इससे जो चीनी का जो रक्त में चीनी की मात्रा का जो ऑक्सीकरण है वो अधिक हो जाता है। इसके फलस्वरूप रक्त में जो चीनी की मात्रा है वो ज़रूरत से कम हो जाती है और इस अवस्था को हाइपोग्लाइसीमिया के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी अवस्था में व्यक्ति काफ़ी चिंतित सा हो जाता है, उसमें हेलुसिनेशन और इल्यूजन के सिम्टम्स काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं। इसके अलावा कभी-कभी ऐसी स्थिति में व्यक्ति बेहोशी की अवस्था में भी जा सकता है। इसके अलावा जो अगली ग्लैंड है वो है सेक्स ग्लैंड। महिलाओं में यौन ग्रंथि को डिंब ग्रंथि तथा पुरुषों में यौन ग्रंथि को अंड ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। अंड ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन को एंड्रोजेंस तथा एंड्रोजेंस कहते हैं। ये जो हार्मोन है वो दो प्रकार के होते हैं, टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोस्टोन। इससे पुरुषों में प्राथमिक तथा गौण जो यौन गुण हैं या सेक्स कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनका विकास होता है, जिसमें आवाज़ का भारी होना और दाढ़ी मूछ का आना, जो ये गुण होते हैं इनका जो विकास होता है। इसी के अलावा जो जो फीमेल जो होती हैं उनमें से जो जो हार्मोन निकलता है वो एस्ट्रोजेंस होता है, जो खून में अगर बढ़ने लगता है तो लड़कियों की आवाज़ का पतला होना और उनके खास खास शरीर के अंगों में बाल का आना, स्तन का बढ़ना, जो आदि गुण होते हैं, इनका विकास इसके द्वारा होता है। इसके बाद हम बात करेंगे साइकोलॉजिकल डिटर्मिनेंट्स की। तो मनोवैज्ञानिक निर्धारकों में सबसे पहले हम बात करते हैं बुद्धि की, इंटेलिजेंस की। बुद्धि का प्रभाव किस तरीके से हमारे व्यक्तित्व पर पड़ता है, इसमें बहुत सारे अध्ययन हुए। इन अध्ययनों से ये बात स्पष्ट हुई कि कहीं ना कहीं परोक्ष रूप से जो हमारी बुद्धि है उसका प्रभाव हमारे व्यक्तित्व के विकास पर और हमारे व्यक्तित्व पर पड़ता है। पहले हम बात करेंगे यहाँ पर विचलित बुद्धि की। तो विचलित बुद्धि से तात्पर्य है जो व्यक्ति में सामान्य से अधिक बुद्धि पाई जाती है। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनमें जो सामान्य से अधिक बौद्धिक क्षमता पाई जाती है और कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनमें सामान्य से कम बौद्धिक क्षमता पाई जाती है। तो ऐसे व्यक्तियों की बुद्धि को विचलित बुद्धि कहा जाता है। तो जो ऐसे व्यक्ति होते हैं इनको जो समाज है वो थोड़ा अलग ढंग से देखता है। ये समाज के जो लोग होते हैं इन्हें अपने से भिन्न समझते हैं और अपने से इनके संग भिन्न व्यवहार करते हैं। तो ऐसा होने से कभी-कभी जो ये विचलित बुद्धि के लोग होते हैं ये स्वयं को खुद भी अन्य से भिन्न समझने लगते हैं, जिससे इनके समायोजन पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है और इनका जो व्यक्तित्व है वो प्रभावित होता है। इसके अलावा जो हमारे संवेग हैं, हमारे संवेगों का हमारे व्यक्तित्व पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। वो कैसे पड़ता है? व्यक्ति का जो संवेग है उसका प्रभाव, चाहे उसका प्रभाव पड़ता है, जैसे कि आप देखेंगे कि जो चाहे हमारे जो संवेग हैं वो स्थायी हों चाहे वो अस्थायी हों, वो हमारे व्यवहार को प्रभावित करते हैं। संवेग से इस बात का निर्धारण होता है कि व्यक्ति का जो समायोजन है वो एक विशेष पैटर्न में होगा और किस तरीके से किस विशेष पैटर्न में होगा इस बात का निर्धारण भी होता है। जैसे आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि यदि कोई व्यक्ति ज़िंदगी में अधिकतर परिस्थितियों में कुंठा अनुभव करता है, वो अधिक परेशान रहता है, वो कुंठित रहता है, तो ऐसा व्यक्ति अधिक आवेगशील और विद्वेषी व्यवहार करने वाला होता है। दूसरी तरफ जो व्यक्ति अपनी ज़िंदगी की विभिन्न परिस्थितियों में आशावादी दृष्टिकोण रखता है और आशावादी दृष्टिकोण रखकर कार्य करता है तथा आत्मविश्वास से कार्य करता है, तो जो उसका व्यवहार होता है वो काफ़ी आत्मविश्वासी होता है, वो काफ़ी आत्मविश्वास उसमें अधिक पाया जाता है। और जो आवेगशीलता है और विद्वेष का भाव होता है वो कम विकसित होता है या विकसित नहीं होता। और उसी तरह से जो व्यक्ति आदतन ईर्ष्यालु होता है वो अधिकतर दूसरे लोगों पर शक अधिक करता है। तो हम जो हमारे संवेग होते हैं, वो हमारे संवेग भी हमारे व्यक्तित्व को निर्धारित करते हैं। इसके अलावा हमारे अभिप्रेरकों का भी हमारे व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़ता है। जैसे कि अभिप्रेरक आप जानते हैं कि हमारी भूख है, प्यास है, उसका भी हमारे व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़ता है। जैसे आप अगर भूखे हैं तो और आपको कोई मीटिंग अटेंड करनी है, आपको कोई क्लास अटेंड करनी है, तो आप वहाँ पर ज़्यादा अटेंटिव नहीं होंगे, आप वहाँ आपका व्यवहार में चिड़चिड़ापन आ सकता है। आप उस भूख के कारण थकान अनुभव कर सकते हैं, आपको थोड़ा सा परेशानी हो सकती है, तो उसका प्रभाव हमारे व्यक्तित्व पर पड़ता है। जैसे कि हमारे जैविक अभिप्रेरकों में नींद है, यदि आपकी नींद पूरी ना हो तो आपका व्यवहार थोड़ा सा परिवर्तित होगा, आपका समायोजन उससे प्रभावित हो सकता है, आप अटेंटिव नहीं रहेंगे, आप थके हुए से महसूस करेंगे। तो जो हमारे अभिप्रेरक हैं उनका भी हमारे व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा इंटरेस्ट का, हमारी रुचियों का हमारे व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़ता है। जैसे कि शुरुआत में हमने बात करी थी कि हर व्यक्ति में कुछ ना कुछ यूनिक होता है, तो हमारा जो इंटरेस्ट होता है, जैसे कि मान लीजिए किसी को गाने का शौक़ है, गाने में रुचि है, तो वो गाना सीखता है। किसी की डांस में रुचि है तो वो डांस सीखता है, तो उससे हमारा व्यक्तित्व प्रभावित होता है। तो ये जो कुछ मनोवैज्ञानिक कारक हैं ये भी हमारे व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं। तो आज की इस क्लास में हमने जाना कि किस तरीके से परसोना से व्यक्तित्व की शुरुआत मानी जाती है। परसोना वर्ड परसोना वर्ड से, परसोना शब्द से हमारे व्यक्तित्व को माना जाता है कि कैसे परसोना यानी कि मुखौटे से व्यक्तित्व को परिभाषित किया गया। उसके बाद किस तरीके से मनोवैज्ञानिकों ने विभिन्न तरीके से व्यक्तित्व को परिभाषित किया, आलपोर्ट ने किस तरीके से मनोविज्ञान मनोवैज्ञानिक परिभाषा व्यक्तित्व की दी कि व्यक्तित्व मनोदैहिक गुणों का गत्यात्मक संगठन है, और फिर हमने उन निर्धारकों को जाना कि जो व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं। तो इसी कड़ी में अगली कक्षा में, अगली क्लास में हम जानेंगे कि किस तरीके से व्यक्तित्व का विकास होता है, और उसके बाद हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि व्यक्तित्व का मापन कैसे किया जाता है और मापन की कौन-कौन सी विधियाँ हैं। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।